हेलो गाइज, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ American corn की रेसिपी। ये देखिए, बच्चे वैसे हेल्प कराएँ या ना कराएँ, जैसे ही उन्हें पता चलता है उनकी फेवरेट चीज़ें बन रही हैं, फटाफट से वो हेल्प करा देते हैं। मैंने इसे कहा भी नहीं काम करने के लिए और इसने ये देखिए सारे corn जो है छील कर तैयार कर दिए हैं। और छिलके ये देखिए कितने सारे छिलके निकले, सब अलग कर दिए हैं और जो corn है वो अलग कर दिया है। इसके लिए हमने क्या किया, पानी को उबलने के लिए रख दिया है। ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, इनके जो दाने होते हैं वो टाइट नहीं होते हैं। आप जो नॉर्मल मक्की होती है जिन्हें हम सेक के खाते हैं वो वाली इसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं। ये अलग से corn आते हैं मार्केट में, स्पेशली इनको American corn, चल्ली, भुट्टा इस तरीके से बोला जाता है। हमने इसे उबलने के लिए रख दिया है। पलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से इसे उबाल लें। चार से पाँच मिनट में ये उबल कर तैयार हो जाएंगे। इन्हें उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जैसे ही पानी में डालेंगे उसी तरीके से इनमें पानी जो है आना शुरू हो जाएगा और ये पककर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए ये पक चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, लेंगे एक नींबू, उसको करेंगे दो पीसीज में डिवाइड। ये देखिए लेमन को हमने डिवाइड कर लिया है, उसके जो बीज है वो अलग कर लें। साथ में हमने लिए थोड़े मसाले, नमक लिया है, काला नमक लिया है, रेड चिली पाउडर लिया और ब्लैक पेपर लिया है। चार मसाले हमने लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे उबलते हुए पानी से बाहर निकाल लेंगे क्योंकि ये पककर तैयार हो चुका है। नींबू लेंगे, सारे के सारे स्पाइसेज एक साथ उसमें लगाएंगे और जो है भुट्टे पर इस तरीके से ये देखिए रगड़ देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। रेड चिली पाउडर को स्किप ना करें, अगर बच्चों को दे रहे हैं तो ही इसे स्किप करें, वरना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है रेड चिली पाउडर और ब्लैक पेपर से। और नींबू जो है वो तो इसकी जान है। आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला भी ऊपर से स्प्रेड कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा American corn पककर तैयार हो गया है। इसका टेस्ट बिल्कुल sweet corn जैसा आएगा। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching guys.